Hello friends, welcome to my channel at the rate Sarwar Hossain Dada, जहां आपको ज्ञान मिलेगा सबसे ज़्यादा। जी हाँ, आज हम लोग देखने वाले हैं ninth ICC men's T twenty world cup 2024, जो कि आज से दो महीना पहले कंप्लीट कराया गया। आप लोग सोचते होंगे ये तो काफ़ी पुराना हो गया। एक्चुअली जब भी कोई भी टॉपिक आता है संगे संग आप तो देखेंगे, बट आपका दिमाग में नहीं रहता है, ठीक है, और आपका संगे संग एग्जाम में आने भी वाला नहीं है। कम से कम दो तीन महीना बाद ही वो एग्जाम में आएगा। तो अब जैसे कि एक हफ्ता बाद से ही सीजीएल के एग्ज़ाम चालू होने वाला है, फिर पीएससी मिसलेनियस होने वाला है, तो यहाँ से सवाल बन सकता है, ठीक है। तो आप लोग गौर से देखिएगा, बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है, बहुत ज़्यादा डिटेल आपको मिलेगा। अच्छा, ये जो इस बार 2024 का आईसीसी इवेंट है T twenty men's world cup का, ये नाइन्थ एडिशन था। ये याद रखिएगा कौन सा एडिशन था, नाइन्थ। और ये इस बार को होस्ट किया गया वेस्ट इंडीज़ और यूएसए में। ओके, पहली बार ये यूएसए में कराया गया और वेस्ट इंडीज़ में ये दूसरी बार कराया गया। इससे पहले वेस्ट इंडीज़ में 2010 में हो चुका था। और ये पहला जून से लेके ट्वेंटी नाइन जून 2024 तक इसका पूरा कार्यक्रम पूरा किया गया। और थीम सॉन्ग क्या रखा गया था इस इवेंट का, आउट ऑफ दिस वर्ल्ड, आपने देखा भी होगा। अच्छा, इसमें क्या किया, ये T20 World Cup जो था इसमें चार ब्रांड एम्बेसडर रखा गया, बहुत ही फेमस फेमस महान महान हस्ती लोग को रखा गया। पहला तो युवराज सिंह, युवराज सिंह आपको मालूम है हमारे हिंदुस्तान के बहुत ही बढ़िया बल्लेबाज थे और ऑलराउंडर भी थे। ओके, उन्होंने, अच्छा युवराज सिंह के बारे में मैं बता दूँ, वो 2000 साल में अपना डेब्यू करते हैं, ठीक है। केनिया के खिलाफ आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जब हुआ था तब उन्होंने डेब्यू किया था। और उनका तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया रिकॉर्ड भी है। पहला जो T20 World Cup हुआ था वहाँ पर उन्होंने छः छक्का भी मारा था स्टुअर्ट ब्रॉड को। और बाद में 2011 का वर्ल्ड कप में वो मैन ऑफ द सीरीज़ भी रहे थे। और उनका फिर कैंसर होने का वजह से खेल से दूर रहे, फिर वापस आए। और उनका जो ऑटोबायोग्राफी था उसका नाम था the test of my life. Okay, actually देखिएगा मैं बहुत सारा ना शॉर्ट्स भी बना रहा हूँ, बट मुझे ना शॉर्ट्स से ज़्यादा ये लॉन्ग वीडियो पसंद है, क्योंकि लिए एक एक नाम से आप बहुत सारा इधर उधर से जाके अलग अलग टाइप का करंट अफेयर या जीके या स्टैटिक थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं। अच्छा, शाहिद अफरीदी, शाहिद अफरीदी सभी को मालूम है, इनको बूम बूम लाला भी कहा जाता है। ये पाकिस्तान के बल्लेबाज है, मतलब हालांकि बहुत ही कम उम्र में इन्होंने डेब्यू किया, उसका लेके थोड़ा सा दिक्कत है, बट बहुत ही कम उम्र में किया। अभी भी देखिएगा, अभी ये रिसेंटली ये नाना बने हैं, शाहीन शाह अफरीदी जो है इनके दामाद है, उनका बच्चा हुआ तो ये नाना बने, मतलब मेरा ख्याल से दुनिया का सबसे जवान नाना होंगे वो। और शाहिद अफरीदी का भी एक बहुत बढ़िया ऑटोबायोग्राफी है, उनका ऑटोबायोग्राफी का नाम है गेम चेंजर। ओके, ये पाकिस्तान के खिलाड़ी थे, आपको मालूम है। क्रिस गेल, जी हाँ, यूनिवर्सल बॉस, आ, ये तो बहुत ही मतलब बिंदास इंसान थे, आ, बहुत ज़्यादा सिक्सर मारते थे, टी ट्वेंटी में तो इनका बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड है। और इनका जो ऑटोबायोग्राफी था उसका नाम था सिक्स मशीन।
और ये ना बहुत ही मैंने लेजी टाइप के थे, मतलब दौड़ने का इनका इरादा ही नहीं था, कल ही बैठे बैठे मैंने खड़े खड़े ये छक्का मारते थे और इनका तो दौड़ने का इरादा ही नहीं था। इसका बाद वाले जो उसैन बोल्ट, ये तो दौड़ में बहुत उस्ताद थे। हालांकि ये क्रिकेटर नहीं है, आप सबको पता होना चाहिए, जिन लोगों को पता नहीं है मैं बता दूं, ये स्प्रिंटर है, यानी कि दुनिया का सबसे तेज स्प्रिंटर अभी तक का इतिहास में। ओके, इन्होंने ओलंपिक में आठ गोल्ड मेडल जीता है, 2008, 2012, 2016 तीनों ओलंपिक में कंटिन्यू 100 मीटर का जो रेस होता है उसमें गोल्ड जीता है और भी बहुत सारा मेडल जीता है 200 मीटर में, 400 मीटर रिले में, ठीक है। और ये जमाइका से बिलोंग करते हैं। जमाइका जो है आपका वेस्ट इंडीज़ में ही है, माने कैरेबियन आइलैंड का एक कंट्री है। अच्छा, इनका जो मतलब ये है ऑटोबायोग्राफी, उसका नाम है faster than lightning my autobiography. Okay, और एक चीज़ मैं बता दूं, वेस्ट इंडीज़ का कैपिटल अगर आपसे कोई पूछे तो आप नहीं बता पाइएगा। एक्चुअली वेस्ट इंडीज़ कोई कंट्री है ही नहीं, ये मतलब एक बहुत सारा कंट्री का समूह है। कैरेबियन आइलैंड में बहुत सारा कंट्रीज़ है, मेरे ख्याल से थर्टीन कंट्रीज़ को मिलाकर ये वेस्ट इंडीज़ बनता है। और इसमें बहुत सारा डिपेंडेंसी भी है। डिपेंडेंसी का मतलब होता है जो कि कोई अमेरिका का अंडर में है, कोई फ्रांस का, कोई नीदरलैंड्स का, कोई यूके का छोटा छोटा आइलैंड है, ये सबको मिला के ये वेस्ट इंडीज़ बनता है। ओके, आपको समझ में आ गया होगा। तो इस बार जो T20 World Cup हुआ इसमें बीस टीम हिस्सा लिया और चार ग्रुप में इसको डिवाइड किया गया। और इंडिया कौन सा ग्रुप में था ये पूछा जा सकता है। इंडिया ग्रुप ए में था, आ, उसी ग्रुप में पाकिस्तान, कनाडा, आयरलैंड और यूएस भी थे। कनाडा का कैपिटल आपको मालूम है ओटावा, आयरलैंड का कैपिटल डबलिन और यूएस का तो मालूम है बच्चे बच्चे वाशिंगटन डीसी, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे में। और पहली बार ये जो T20 World Cup हुआ, मतलब इसमें पहली बार हिस्सा कौन लिया? एक तो यूएसए पहली बार खेला, आपको मालूम है जो भी होस्ट कंट्री रहेगा वो ऑटोमेटिक क्वालिफाई करता है, वो क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, कोई भी खेल हो। अच्छा, कनाडा और उगांडा इन लोग भी पहली बार क्वालिफाई किया T20 World Cup के लिए। अच्छा, उगांडा कैपिटल क्या आपको मालूम है? जी हाँ, उगांडा कैपिटल है कंपाला। तो मैंने अभी कहा ना, ये लॉन्ग वीडियो में जब हम लोग पढ़ाते हैं तो बहुत सारा इधर उधर का भी ज्ञान आपको मिलते रहता है, ठीक है। अब आता है फाइनल मैच। फाइनल मैच होता है आपका 29 जून को 2024 में बारबाडोस, जो कि बारबाडोस किंगस्टन ओवल जो ग्राउंड है वहाँ पर। और इस मैच का कुछ ऑफिशियल्स का नाम भी देख लेते हैं, एग्जामिनर कभी भी कुछ भी पूछ सकता है। मैच रेफरी जो थे उनका नाम था रिची रिचर्डसन, जो कि वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी रह चुके हैं। अंपायर्स जो कि फील्ड अंपायर थे रिचर्ड एलिंगवर्थ इंग्लैंड से और क्रिस गैफनी न्यूजीलैंड से। और जो टीवी अंपायर या थर्ड अंपायर कह लीजिए वो रिचर्ड कैटलब्रो, ठीक है। अच्छा, ये रिचर्ड कैटलब्रो का कौन सा कंट्री से वो मैं लिखना भूल गया। अच्छा, इंडिया ने पहले टॉस जीता और बैटिंग करने का फैसला लिया। और हमारा हिंदुस्तान कितना बना था? One seventy six for seven बीस ओवर में। और ये हमारा प्यारा हिंदुस्तान का कैप्टन कौन थे? जी हाँ, रोहित शर्मा, आप फोटो में देख सकते हैं टी ट्वेंटी ट्रॉफी को पकड़े हुए। और ये मैच में विराट कोहली जो कि पूरा ये टूर्नामेंट में उतना अच्छा नहीं खेल पा रहे थे, बट फाइनल में उन्होंने 76 स्कोर किया 59 बॉल्स में। और साउथ अफ्रीका की तरफ से केशव महाराज ने दो विकेट लिए, तेईस रन दिए।
और साउथ अफ्रीका फिर जब बल्लेबाजी करने आया तो 169 स्कोर किया आठ विकेट का नुकसान में और हार चुका। सात रन से हमारा हिंदुस्तान जीत जाता है। और साउथ अफ्रीका के कैप्टन का नाम पूछा जा सकता है आपसे, एडेन मार्करम, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए क्विंटन डिकॉक का भी नाम डाला जाएगा, बट ये कैप्टन थे एडेन मार्करम। हालांकि लोग बीच में बहुत अच्छा खेल लेते हैं, लास्ट का टाइम में जसप्रीत बुमराह बहुत बढ़िया बॉलिंग करता है और सूर्य कुमार यादव एक शानदार कैच पकड़ के हिंदुस्तान को जिताता है। अच्छा, इन लोग का अफ्रीका की तरफ से हेनरी क्लासेन 52 स्कोर करते हैं 27 बॉल्स में, और इंडिया का तरफ से सबसे ज़्यादा विकेट फाइनल में लेते हैं हार्दिक पांड्या, जो कि तीन विकेट 20 रन देते हैं। और ये किसी भी माने T20World Cup तो नौ बार हुआ ना, कि किसी भी T20World Cup का ये हाईएस्ट स्कोर था फाइनल में 176, जिन्होंने जो कि इंडिया ने स्कोर किया। इंडिया ने साउथ अफ्रीका को सात रन से हराया और इंडिया ये दूसरा बार खिताब जीता। इसको अच्छा से याद रखिएगा, पहला बार 2007 में जीता था, जो कि पहला T20World Cup था। साउथ अफ्रीका में ये होस्ट कराया गया था और पाकिस्तान को हराया था हिंदुस्तान में। और पहला कंट्री बना हिंदुस्तान इस बार 2024 में जो कि अनडिफिटेड जीता, माने कोई कोई भी एक भी मैच हारा नहीं। और इससे पहले और दो टीम है जो कि दो मरतबा जीत चुका है। इंग्लैंड ने दो मरतबा जीता है T20World Cup और वेस्ट इंडीज़ ने भी दो मरतबा जीता है, यानी कि तीन कंट्री दो दो मरतबा हो गया, इंडिया, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज़। और तीन कंट्री कौन है जिन्होंने वर्ल्ड कप जीता है? पाकिस्तान जीता है, ऑस्ट्रेलिया जीता है और एक बार श्रीलंका जीता है शायद, अभी हम लोग देख लेंगे। और पिछला जो एडिशन था, लास्ट एडिशन जो था, वो 2022 में हुआ था, 2024 का पहले वाला, उसमें इंग्लैंड ने जीता था, जीत हासिल किया था पाकिस्तान को हराकर, ठीक है। अच्छा, ये जो आईसीसी जो मैंने ट्रॉफी इंडिया को मिला टी ट्वेंटी का, इससे पहले इंडिया कौन कौन सा आईसीसी ट्रॉफी जीता उसका बारे में थोड़ा मैं बता दूं। सबसे पहले इंडिया जीतता है 1983 में, आपको मालूम है आईसीसी वर्ल्ड कप, जो कि ओडीआई वर्ल्ड कप था, कपिल देव उसके कप्तान थे, वेस्ट इंडीज़ को हराया था इंडिया ने, बहुत बढ़िया खेला हुआ था। उसके बाद 2002 में एक आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी, एक्चुअली वो को विनर था, श्रीलंका के खिलाफ जीता गया था, उस टाइम सौरव गांगुली कैप्टन थे, माने बारिश का वजह से मैच नहीं हो पाया था, इसीलिए दोनों को मिल गया था। 2007 में आपको अभी मैंने कहा है T20World Cup पहली बार इंडिया जीता था, एम एस धोनी कप्तान थे। 2011 में तो वर्ल्ड कप जीता वानखेड़े में, आपको मालूम है श्रीलंका को हराकर, अच्छा उसमें भी कप्तान एम एस धोनी थे। 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी जीता था हम लोग ने, उसमें भी कप्तान एम एस धोनी थे। और ये 2024 में भी T20World Cup जीता, इसमें रोहित शर्मा कप्तान थे। आपका कप्तान का भी मैचिंग आ सकता है। अब इस T20World Cup का कुछ अवार्ड्स और स्टैट्स के बारे में देख लेते हैं। Player of the match final का हमेशा देखिएगा, फाइनल में इस बार प्लेयर ऑफ द मैच बने विराट कोहली, जिन्होंने 76 रन स्कोर किया 59 बॉल्स में। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बने? जसप्रीत बुमराह, बहुत बहुत बढ़िया बॉलिंग किए, 15 विकेट्स पूरा टूर्नामेंट में लिया, सिर्फ 4.17 के इकोनॉमी में T20World Cup में, समझ रहे हैं आप, टेस्ट मैच नहीं है ये। और ये पहले बॉलर बने जिन्होंने प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड जीता T20World Cup के इतिहास में। इससे पहले भी बहुत कोई को मिला है, बट वो लोग ऑलराउंडर थे, अभी हम लोग देखेंगे। और इस T20World Cup में सबसे ज़्यादा स्कोर करते हैं और रहमानुल्लाह गुरबाज जो कि 281 स्कोर करते हैं, अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं। और सबसे ज़्यादा विकेट दो जन लेते हैं, एक फजल हक फारूकी और अर्शदीप सिंह। ये दोनों का फोटो आप देख लीजिए, दोनों ने सत्रह विकेट चटकाया। अर्शदीप सिंह तो हमारा सिख का जान है, बहुत बढ़िया सिख प्लेयर है ये, बहुत ही अच्छा बॉलर है। और सिख का याद आया, सिख लोग जो है हमारा हिंदुस्तान का आज़ादी के लिए बहुत कुछ किए हैं, किसान में बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि इधर लीजिए आपका भगत सिंह से लेके उधम सिंह तक, लाला लाजपत राय, माने बहुत सारा है। प्राइस मनी, इस बार का प्राइस मनी जो था सबसे ज़्यादा था अभी तक का, चैंपियन को मिला 2.45 मिलियन डॉलर, ठीक है, माने आज के दिन में 20 करोड़ 55 लाख, उस टाइम थोड़ा कम रहा होगा। और रनर में 1.28 मिलियन मिला, जो कि आज के दिन में लगभग 10 करोड़ 70-75 लाख हो रहा है। और ट्रॉफी जो बना था इस बार का सिल्वर और रोडियम से मिलाकर बनाया गया था। अब आता है कुछ स्पेशल मेंशन। विराट कोहली एक लौते खिलाड़ी बन गए इसको जीतने के बाद, जिन्होंने आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता 2008 में, आईसीसी वर्ल्ड कप जीता 2011 में, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जीता 2013 में और ICC T20 World Cup 2024 में। यानी कि पूरा वर्ल्ड में एकमात्र खिलाड़ी जिन्होंने ये चार वर्ल्ड कप माने चार ट्रॉफी जीता आईसीसी का। रोहित शर्मा और साकिब अल हसन जो कि पाकिस्तान बांग्लादेश के खिलाड़ी है साकिब अल हसन, इन इन दोनों ने भी रिकॉर्ड बनाया। इन लोग का क्या रिकॉर्ड बना, जब से T20 World Cup चालू हुआ तब से लेकर हर T20 World Cup इन्होंने खेला है। अब तो रोहित शर्मा रिटायरमेंट ले ही चुके हैं, अब देखते हैं शाकिब अल हसन क्या करते हैं। आ, वैसे मैं बता दूं अभी दो चार दिन पहले ही माने बांग्लादेश का टीम पाकिस्तान को टेस्ट मैच में हराया, पहली बार हराया। और उसके बाद जब इंडिया टीम जीत गया तो बहुत ही गर्मजोशी से स्वागत हुआ, बहुत सारा अनाउंसमेंट हुआ प्राइस वगैरह का। बीसीसीआई ने भी अनाउंस किया जो 125 करोड़ पूरा टीम और स्टाफ लोग को मिलेगा। अब देख लेते हैं T20 World Cup का पूरा इतिहास पहले से लेके अभी तक। 2007 का जो T20 World Cup था, पहला एडिशन था, साउथ अफ्रीका में हुआ था, इंडिया ने पाकिस्तान को हराया था। Irfan Pathan player of the match बने थे फाइनल में और Shahid Afridi player of the series बने थे। ये सब देखिएगा, पहला वाला प्लेयर ऑफ द मैच है, दूसरा वाला सीरीज है। अच्छा, 2009 इंग्लैंड में कराया गया, पाकिस्तान जीतता है श्रीलंका को हराकर, Shahid Afridi player of the match final में और Tillakaratne Dilshan player of the tournament. 2010 में वेस्टइंडीज में कराया गया, इंग्लैंड हराता ऑस्ट्रेलिया को, Craig Kieswetter player of the match final में, Kevin Pietersen player of the series पूरा टूर्नामेंट में। केविन पीटरसन आपको मालूम है साउथ अफ्रीका से और क्रेग किसवेटर जो है इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। 2012 में श्रीलंका ने होस्ट किया था, वेस्ट इंडीज ने श्रीलंका को हराया था। मार्लन सैमुअल्स अब तो फाइनल का प्लेयर ऑफ द मैच बनते हैं, Shane Watson player of the series. 2014 Bangladesh में टूर्नामेंट हुआ, ये मुझे याद है आज तक भी, श्रीलंका ने इंडिया को हराया था। विराट कोहली आखिर तक थे, युवराज सिंह भी थे, तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे, तो इंडिया हार चुका था। कुमारा संगकारा इसमें प्लेयर ऑफ द फाइनल बनते हैं और Virat Kohli player of the tournament. और उसके ठीक अगले साल 2016 में इंडिया में वर्ल्ड कप होता है टी ट्वेंटी का, उसमें वेस्ट इंडीज इंग्लैंड को हराता है। मार्लन सैमुअल्स बनते हैं player of the match final में और Virat Kohli player of the tournament. हालांकि ये देखिए दो बार विराट कोहली बने, पूरा नौ एडिशन में सिर्फ एक लौता विराट कोहली जी दो बार प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बनता है। और वो जो 2016 का मैच था उसमें आखिरी ओवर में ब्रेथवेट वेस्ट इंडीज के बहुत ही आ, मतलब बॉलर, फास्ट बॉलर थे, उन्होंने चार बॉल में चार छक्का मार के किसको मारा था, शायद बेन स्टोक्स को मारा था, आपको याद नहीं है अभी, आप लोग अगर मालूम होगा तो कमेंट करिएगा, जिताया था। 2021 का जो एडिशन था वो यूएई ओमान में कराया गया था। ऑस्ट्रेलिया जीतता है पहली बार न्यूजीलैंड को हराकर। Mitchell Marsh player of the final बनते हैं और David Warner player of the series. और 2022 अभी मैंने ही कहा ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, इंग्लैंड हारा था पाकिस्तान को। सैम करन, सैम करन माने प्लेयर ऑफ द फाइनल जो बनते हैं वो भी सैम करन थे और प्लेयर ऑफ द सीरीज भी सैम करन। और पूरा T20 World Cup का रिकॉर्ड्स देख लिया जाए तो सबसे ज़्यादा रन अभी तक बनाए T20 World Cup के इतिहास में विराट कोहली बारह सौ बानवे रन, पचास भी सबसे ज़्यादा इनका ही है बारह, और सबसे ज़्यादा एक टूर्नामेंट में रन करने वाले यही है तीन सौ उन्नीस रन दो हज़ार चौदह का वर्ल्ड कप में इन्होंने किया था T20 World Cup में। और सबसे ज़्यादा हंड्रेड क्रिस गेल का है, दो हंड्रेड है उनका, और सबसे ज़्यादा सिक्सेस भी उन्होंने ही मारे T20 World Cup के इतिहास में सिक्सटी थ्री। सबसे ज़्यादा wicket T20 World Cup में शाकिब अल हसन जो कि पचास विकेट ले चुके हैं, और हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर है ब्रेंडन मैकुलम का वन ट्वेंटी थ्री बांग्लादेश के खिलाफ दो हज़ार बारह में। और यही ब्रेंडन मैकुलम थे जो कि आईपीएल का इतिहास का भी पहला सेंचुरी यही मारे थे दो हज़ार आठ का पहले सीजन में, ये केकेआर की तरफ से खेलते थे। बेस्ट बॉलिंग अभी तक का पूरा T20 World Cup के इतिहास में अजंता मेंडिस छह विकेट लिए थे आठ रन देके जिम्बाब्वे के खिलाफ दो हज़ार बारह में। अब देख लीजिए ये अगला एडिशन कहाँ होने वाला है। कोई भी टूर्नामेंट का अगला एडिशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दो हज़ार छब्बीस में होने वाले इंडिया और श्रीलंका में, दो हज़ार अट्ठाईस में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, और दो हज़ार तीस में इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड में। ओके, तो ये रहा T20 World Cup का पूरा इतिहास, दो हज़ार चौबीस का T20 World Cup का पूरा जानकारी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और बहुत सारा शॉर्ट्स मैं दे रहा हूँ, वहाँ पर भी बहुत सारे डिटेल है, उसको भी जाके देखिए, आपका बहुत फायदा होगा। प्लेलिस्ट को भी आप लोग देखा करिएगा। ओके, प्यार बांटे, खुशियाँ बांटे और ज्ञान तो जरूर बांटे। फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो में।